जय हिंद दोस्तों, स्वागत है चैनल पे। तो दोस्तों आर्मी लिखित परीक्षा दो हज़ार इक्कीस, Army rally भर्ती सभी ए आर ओ की दो हज़ार इक्कीस की क्यों नहीं आ रही हैं, उसका आज मैं आपको कारण बताने वाला हूं। ये कारण दोस्तों आप सुन के अगर आप सहमत हो सहमत हो तो प्लीज़ आप कमेंट करो यस I agree, ठीक है। क्योंकि ये लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड द्वारा ये बताया गया है कि क्या कारण है जो जिसकी वजह से आपका जो है ये ना तो परीक्षा हो रही है ना तो रैली भर्ती आ रही है। और साथ में दोस्तों अंत तक बने रहोगे तो ये भी पता चलेगा क्या परीक्षा जो आपकी है और जो आपकी भर्ती होने वाली है वो नए नियमों के आधार पर होगी, वो नियम कौन से हैं, तो सब कुछ देखने को मिलेगा, अंत तक बने रहना। और मैं आपको चैनल को सब्सक्राइब करने को बिल्कुल नहीं बोलूँगा, अच्छा लगे वीडियो तभी करना, जो मैं कारण बताने वाला हूँ अगर वो सही लगे आपको तभी करना, ठीक है। चलो अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सब कुछ डिस्कस करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप जानते हो, Indian arm forces, army, navy और एयरफोर्स ही ऐसी संस्था है जिसमें पेंशन मिलती है, बाकी किसी भी संस्था में किसी भी कर्मचारी को पेंशन नहीं मिलती है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हो, अगर कोई ऑफिसर बीस साल के बाद रिटायर होता है तभी उसे पेंशन मिलती है, मतलब बीस साल की मिनिमम सर्विस उसे देनी पड़ती है। साथ में अगर सोल्जर की बात करें, जैसे आप लोग भर्ती में जाओगे तो आपको मिनिमम पंद्रह साल भर्ती में देना पड़ेगा, आपको वहाँ पे सर्व करना पड़ेगा, अदरवाइज आपको पेंशन नहीं मिलेगी। दोस्तों हमारे देश में बहुत सारे एक सर्विसमैन को पेंशन देने की वजह से देश का डिफेंस बजट भी कम हो जाता है। इस बात को लेके दोस्तों सरकार भी और साथ में आर्मी ने मिलके बहुत सारा डिस्कशन किया है पास्ट में भी और साथ फ्यूचर में भी, इसके लिए कुछ ज़रूर होगा कि किस तरह हम अपने डिफेंस बजट को मैनेज कर सकते हैं। दोस्तों आप इन्हें भली बात जानते हैं, यह लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर। तो इन्होंने अपनी एक लास्ट वीडियो डाली थी जिसमें इन्होंने बताया था कि जो आपकी लिखित परीक्षा नहीं हो रही या फिर आर्मी रैली भर्तियां इतना लेट क्यों हो रही हैं, क्योंकि कैंसिल तो नहीं होंगी, लेट होंगी। तो इन्होंने बताया था कि एक कारण यह हो सकता है कि सरकार कई नियमों में बदलाव कर रही हो, उसमें से एक नियम हो सकता है कि आपकी पेंशनेबल एज में जो है बदलाव होगा। अब ये पेंशनेबल एज में बदलाव क्या है, तो दोस्तों देखो, जैसे मैंने अभी आपको बताया, आपको जो है पेंशन जो है पंद्रह साल में सर्विस देने के बाद आप एलिजिबल हो जाएंगे, अगर ऑफिसर एंट्री से हैं बीस साल के बाद। अब सरकार क्या कर सकती है, जो पेंशनेबल एज है उसे बढ़ा सकती है। मान लीजिए पहले पंद्रह साल थी तो अब उसे बीस साल कर सकती है। यह है पेंशनेबल एज में बदलाव, ऐसा सर के द्वारा दावा किया जा रहा है। ये हो सकता है, ये पक्का नहीं है लेकिन ये हो सकता है। इसलिए आपकी भर्तियों को स्थगित किया गया है, साथ में आर्मी परीक्षा को भी स्थगित किया गया है। अब आप सोच रहे होंगे इसमें स्थगित करने की क्या ज़रूरत है, तो दोस्तों देखो, अभी नए नियम आएंगे तो आपकी जो भर्तियां होंगी, आपका जो रिक्रूटमेंट होगा वो नए नियमों पे होगा।
मान लीजिए अगर आप भर्ती होते हैं तो आपको पंद्रह साल मिनिमम सर्विस की जगह आपको मिनिमम सर्विस बीस साल देनी पड़ेगी, जिसकी वजह से आपकी पेंशनेबल एज बढ़ जाती है, चाहे वो आर्मी हो, नेवी हो या फिर एयरफोर्स हो।
अगर आपने सुना होगा एयरफोर्स का भी जो है एग्ज़ाम हो चुका है, उसकी मेरिट भी बन गई है, लेकिन अभी उन बच्चों को जो है ज्वाइनिंग का लेटर नहीं आया है, क्योंकि हो सकता है उन्हें नए नियमों के आधार पे जो है भर्ती किया जाए, इसलिए उनका अभी भी ज्वाइनिंग लेटर नहीं आया है।
तो दोस्तों सर के द्वारा ये जो कारण बताया गया है आर्मी लिखित परीक्षा और रैली भर्ती ना आने का, मुझे तो वैलिड लगता है दोस्तों, कम से कम सत्तर अस्सी परसेंट तो वैलिड लगता है। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में कमेंट करके बताएं, और आप क्या इससे एग्री करते हैं इस बात से कि पेंशनेबल एज में बदलाव के कारण जो है आपकी रैली भर्तियां और लिखित परीक्षा नहीं हो रही हैं? प्लीज़ कमेंट करें यस I agree, या फिर कमेंट करें no I don't agree.
So दोस्तों पेंशनेबल एज में बदलाव होगा या नहीं ये तो हम नहीं बता सकते, क्योंकि जब तक ये सब ऑफिशियली सरकार द्वारा या फिर आर्मी द्वारा क्लियर नहीं हो जाता कोई भी नहीं बता सकता, और किसी को पता होगा तब भी नहीं बताएगा। तो दोस्तों परीक्षा आपकी नए नियमों पे होगी या पुराने नियमों पे नियमों पे होगी वो देखा जाएगा। बस आपको क्या करना है, आपको अपनी तरफ से तैयारी जारी रखना है, क्योंकि जो आपकी रैली भर्तियां होंगी शॉर्ट नोटिस पे स्टार्ट हो जाएंगी और आपकी भर्ती परीक्षा जो है वो भी जल्द कराने की कोशिश करी जाएगी।
और दोस्तों एक बात और आपको बता दूं कि जो आपका वैकेंसी आने वाला है, काफ़ी अच्छी वैकेंसी आने वाली है। दो साल से आपकी भर्ती नहीं आई तो वैकेंसी के बारे में चिंता मत करो, बस तैयारी करो। और साथ में दोस्तों ऐसा नहीं है कि आपका पेपर कैंसिल हो जाएगा, पेपर बिल्कुल कैंसिल नहीं होने वाला, पेपर आपका जल्द कराया जाएगा। अभी माना जा रहा है कि तीस जनवरी की डेट है, तो उसका इंतज़ार कर लो, नहीं तो दोस्तों पेपर कैंसिल नहीं होने वाला, इतना तो मान के चलो।
I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। जो इन्फॉर्मेशन जो दी गई है आप उससे सहमत करते हैं नहीं सहमत करते, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, क्योंकि आपकी राय भी इसमें मैटर करती है। तो मिलेंगे अगली एक नई वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ, कुछ अपडेट होगा तो। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।